हमारा दुश्मन साथी भी अगर कहीं मौत से लड़ रहा है तो हमारा एक बार दिल से आवाज़ यही आती है, हमारी आत्मा ये गवाही नहीं देगी कि हम उसको इस तरीके से छोड़ दें।
तो लोगों के मन से क्या पुलिस का, प्रशासन का जो डर है वो ख़त्म हो गया?
तो कर्ण महाभारत काल में जहाँ बोला गया था अधर्मियों के बीच में होकर उसने दोस्ती का झंडा गाड़ दिया था, दानवीर होने के साथ साथ उसने दोस्ती का भी धर्म निभाया था।
जो 36 घंटे तक पुलिस ने कुछ नहीं किया, मुझे लगता है अगर उस दौरान कुछ किया गया होता तुरंत उसके बाद, एक्सीडेंट के बाद, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कुछ ऐसे सबूत मिले होते जो सच्चाई की तरफ जाते। अब
हम दोस्ती का अर्थ ही भूल चुके हैं कि दोस्ती होती क्या है। एक दूसरे के लिए त्याग करना, एक दूसरे के लिए सोचना, ये होती है दोस्ती।
Delhi का kanjhawala kand, जी हाँ वही कांड जहाँ पर एक लड़की को नए साल की उस दरमियानी रात पर 12 से 13 किलोमीटर तक गाड़ी के नीचे घसीटा जाता है और उस मामले में कई सारे अब नए खुलासे होने को हैं। और आपको बता दें कई सारे सीसीटीवी फुटेज सामने आए जहाँ पर अंजलि के साथ निधि, उसके भी सीसीटीवी फुटेज सामने आए। और अब बात यह भी आ चुकी है कि निधि ड्रग्स की सप्लाई किया करती थी। जी हाँ, अंजलि की दोस्त निधि जिसने आगरा में जेल की हवा भी खाई है, उस समय भी उसे ड्रग्स के कारण पकड़ा गया था। लेकिन इस मामले में अब बड़े खुलासे हो रहे हैं। आरोपियों ने यह कबूल कर लिया है कि जब निधि और अंजलि की जब वहां से लड़ाई हुई, अंजलि जब, जब उनकी टक्कर होती है, उसके बाद अंजलि जब उस गाड़ी के नीचे फंसती है तो उस समय उन्हें पता था कि हाँ अंजलि अंदर फंसी हुई है और वे उसे निकालने की कोशिश करते हैं। उसे बार-बार उसी एरिए में, उस 13 किलोमीटर के एरिए में करीबन 2 घंटे तक घुमाते हैं, मतलब उसे निकालने की कोशिश करते हैं लेकिन वो निकल नहीं पाती, वो लोग डरे हुए थे। साथ ही साथ इस बात को भी कबूल कर लिया गया है कि गाड़ी में कोई प्रकार के गाने नहीं बज रहे थे और इस मामले में नए खुलासे हो रहे हैं और इसी बारे में हम आगे भी जानेंगे। हमारे साथी हैप्पी हमारे साथ हैं। हैप्पी, क्या कहेंगे इस मामले में जो बड़ा अपडेट अब सामने आ रहा है?
देखिए, पहले क्या खबर आई फिर बाद में क्या खबर आई, हर बार एंगल बदलते जा रहा है।
हम्म,
तो ऐसे में आप ये सोच सकते हैं कि कहीं ना कहीं भटकाया गया है।
हम्म, हम्म, हम्म,
कभी प्रशासन की तरफ से ये बोल दिया जाता है कि ये एक्सीडेंट है, कभी ये खुलासे आते हैं सामने कि वो गाने बज रहे थे, जैसे कि फिर बाद में बताया कि नहीं गाने नहीं बज रहे थे, आ, वो अपने मस्ती में चूर थे।
हम्म, हम्म, हाँ,
लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, धीरे धीरे एक एक पर्दाफाश होते जा रहा है और कबूल करते जा रहे हैं। ऐसे में आप सोच सकते हैं कि किस तरह इस घटना में एक एक नया नया मोड़ आ रहा है, जो कि मोड़ सही में दिलों को दहलाता ही जा रहा है कि कैसे ही हमारा समाज कितना गिरते जा रहा है, दोस्त भी आ, कैसे कलंक के घेरे में आते जा रहे हैं, प्रशासन कितनी नाकाम साबित हो रही है, आ, सरकार की जो रवैया है इस पर भी कहीं ना कहीं सवाल खड़ा हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल
न्याय की जो बात की जा रही है, उस मृतक लड़की को न्याय कहाँ से मिलेगा, इस पर भी सवाल आकर के खड़ा हो जाता है। और
बिल्कुल हैप्पी, आपने एक बात बिल्कुल सही की भाई दोस्ती पर बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं। बहुत अच्छी दोस्त बताई जा रही थी दोनों।
इस घटना ने इस घटना ने बहुत सारे सवाल खड़ा किए हैं, चाहे वो दोस्ती का मसला हो या फिर प्रशासन की बात हो या फिर उस सरकार की रवैया की बात हो और न्याय दिलाने की बात हो।
दिव्यांशी, आप क्या कहेंगी? निधि और अंजलि दोनों बहुत अच्छी दोस्त थी, उसके बाद निधि उसको छोड़कर भाग जाती है उस मझधार में। उस रात जो कुछ हुआ 2 दिन बाद सामने आती है, उसके बाद अब धीरे धीरे सच्चाई सामने आ रही। कैसी दोस्ती थी आखिर?
देखिए, पहले दिन से ही निधि जो है वो इस संशय के घेरे में थी कि निधि जो है वो सच बोल रही हैं या झूठ बोल रही हैं, क्योंकि अगर आप मेरे दोस्त हैं और मैं आपके साथ स्कूटी से या किसी भी गाड़ी से जा रही हूँ और आप गिर जाते हैं तो मेरा सबसे पहला कर्तव्य है, या आप मेरे दोस्त ना भी अनजान भी इंसान है तो सबसे पहला कर्तव्य है अगर आप दोनों हम साथ में गिरे और मैं ठीक हूँ तो मेरा पहला कर्तव्य है कि मैं किसी को भी बुलाऊँ या उनके घर वालों को फ़ोन करूँ या पुलिस को फ़ोन करूँ, किसी को भी फ़ोन करके बुलाऊँ और बुलाने के बाद क्या नाम है कि मैं बताऊँ कि ये इंसान इस इंसान का एक्सीडेंट हो गया है, आप उनकी हेल्प करिए।
हाँ।
लेकिन अंजलि उनकी बहुत अच्छी दोस्त थी और इसके बाद भी उन्होंने नहीं बुलाया तो एक बहुत ही बड़ा सवाल उठता है कि क्यों नहीं बुलाया। कुछ तो गड़बड़ था जिसकी वजह से जब पुलिस उनके पास गई सीसीटीवी कैम, कैमरे को छानने के बाद तब उन्होंने बताया, तो कुछ तो ऐसी बात थी। और अभी फिर एक सवाल खड़ा हुआ है ये गांजे और इन सब चीज़ों को लेके, तो पुलिस को चाहिए कि इस पर छानबीन करे, जो कि पुलिस नहीं कर रही है। पुलिस ने पहले दिन आके नॉर्मली बोल दिया कि एक्सीडेंट है, ये एक्सीडेंट नहीं है। ये
पुलिस को लेकर काफी सारे बड़े सवाल यहाँ पर खड़े हो रहे हैं कि भाई पुलिस प्रशासन शुरुआत में उसे एक्सीडेंट करार दे देता है और उसके बाद अब जांच की बात करता है जब सीसीटीवी फुटेज सामने आ चुके हैं। ऐसे में क्या कहेंगे आप?
अ, सबसे पहले तो जो सीसीटीवी फुटेज सामने आए हैं वो पूरी तरीके से क्लियर नहीं हो पा रहे हैं और पुलिस जो है जो कहना चाह रही है अपनी बातें वो साफ तौर पे कह नहीं पा रही है। और जहाँ तक कि इसमें सबसे बड़ा सवाल यही आता है कि आज जो नए नए अपडेट जो आ रहे हैं उसके ड्रग्स के मामले में और जो भी नए नए अपडेट आ रहे हैं गांजा अफीम जो भी है उनके मामले में तो उसके ऊपर और विशेष कार्रवाई होनी चाहिए और जो भी सच्चाई है उसको सामने लाना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, युवाओं की ये बड़ी मांग है कि भाई सच्चाई को सामने लाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अभी तक काफ़ी सारे ऐसे राज हैं जिनका खुलना बाकी है। ऐसे में प्रियांशी क्या कहेंगी आप? आपने पूरी केस की स्टडी की है और उस पर आपने रिपोर्ट्स भी लिखी हैं, क्या कहेंगी इस पर?
देखिए, सबसे पहली बात जो है कि जो 36 घंटे तक पुलिस ने कुछ नहीं किया, मुझे लगता है अगर उस दौरान कुछ किया गया होता तुरंत उसके बाद एक्सीडेंट के बाद, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कुछ ऐसे सबूत मिले होते जो सच्चाई की तरफ जाते। अभी अलग-अलग, अलग-अलग जगह के सीसीटीवी फोटोज फुटेज आ रहे हैं, लेकिन जिस समय एक्सीडेंट हुआ उस समय क्या हुआ था वो चीज़ हमारे पास नहीं है कि उस समय क्या हुआ था और फिर निधि ऐसे क्यों बातें बना रही हैं। और एक दोस्ती की, और जैसे कि दिव्यांशी ने आपको बताया कि आ, क्योंकि कोई भी है, एक ऐसे अनजान इंसान भी है, तो अगर आपका एक्सीडेंट होता है तो वो पहले पुलिस को कॉल करेगा या फिर घर वालों को कॉल करेगा या फिर किसी ऐसे संबंधी को कॉल करेगा जो उन्हें जानता है।
और आपको बता दें कि गाड़ी के नीचे उसे जब घसीटा जा रहा था तो आरोपियों ने यह बात साफ तौर पर कबूल कर ली है कि जब अगर वो हरियाणा जाएंगे तो वहां पर उनकी चेकिंग होगी, क्योंकि बॉर्डर है, अगर पुलिस के द्वारा चेकिंग होगी तो वो वहीं पर गिरफ्तार हो जाएंगे। लेकिन आपको बता दें वो वहीं पर घूमते रहे kanjhawala इलाके में, वहां पर करीबन दो घंटे तक उस गाड़ी को कई बार यू टर्न लिया, कई बार ब्रेक लगा एकदम, ताकि अंजलि वहां से निकल जाए, लेकिन अंजलि वहां से नहीं निकल पाती और तेरह किलोमीटर के उस एरिया में दो घंटे तक कई बार उसे घसीटा जाता है। उसकी लाश के जो फोटोज हैं वो हम आपको दिखा नहीं सकते, इतने ज़्यादा दर्दनाक हैं और उस दर्दनाक फोटो और मंजर को देखकर किसी का भी दिल दहल जाएगा। ऐसे में युवा साथी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और अब हम उनसे भी जानना चाहेंगे कि भाई आखिर क्या सोचते हैं आप, कब उसे न्याय मिलेगा? माँ न्याय की मांग कर रही है, फांसी की मांग कर रही है।
देखिए, न्याय की मांग होती है, लेकिन जब कोई भी ऐसी घटना हमारे सामने होती है तो हम सबसे पहले जो है चीखने चिल्लाने लगते हैं और माहौल गर्म हो जाता है। हम कई सारा एंगल सोचने लगते हैं, लेकिन आप देखिए कि इस केस की गहराई में जितनी ही गहनता से जांच हो रही है, उतनी ही गहनता से कई सारी नई चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं। कहाँ पे आ, हम ही लोग हैं जो पहले कह रहे थे कि प्रशासन नहीं पहुंची समय से, तो ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ, लेकिन अब देखिए क्या क्या मामले सामने आ गए। अभी मामला सामने आ रहा है कि तीन मकान है उसके पास, तीन मकान वैसे कि जो अपने पैसों से खरीदे हुए, और अभी छः दिसंबर को जो है वो पकड़ाई भी थी निधि, उसकी जो दोस्त है ड्रग्स के साथ, और तीन दोस्त यानी कि दस के जी ड्रग्स उसके पास था, बाकी के दो दोस्त उसके पास जो थे उनके पास भी दस दस के जी, यानी कि तीस के जी ड्रग्स पकड़ा गया। अब सोचिए कि 16 लाख 17 लाख की मकान जिसकी कीमत है, तीन तीन मकान खुद के पैसे से कहाँ से आया है ये सब सारी चीज़ें, इसके पीछे की क्या कहानी है? तो इसमें कई सारी मिस्ट्री है। जैसे ही ये जांच आगे बढ़ता जाएगा तो कई सारे राज खुलकर सामने आएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि आप ये सोचिए कि उसके सामने ये घटना हो जाती है, दो दिन तक वो चुप रहती है, कुछ नहीं बताती है, क्या सोचती है? हो सकता है वो ये सोचती हो कि क्या पता ये मामला ऐसे ही दब जाए, इतना बवाल ही ना हो, ताकि उसके अंदर ये मन में भी डर होगा कि अगर ये हम खुद से सामने आकर ये बातें रखते हैं तो मेरा ड्रग्स वाला भी मामला खुल जाएगा, जबकि वो बेल पर है, बेल पर है, वो।
बिल्कुल बेल पर है, ये बात साफ बताई जा रही है। और आप जगह लें, मैं आपको अब पूरे मामले की हम एक बार फिर तफ्तीश करते हैं और इस मामले में कौन-कौन सी कड़ियां ऐसी हैं जो अभी छूटी हुई हैं और उन्हीं कड़ियों पर आज हम न्यूज़ रूम से लाइव हैं और आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहले प्यार मोहब्बत, इस पर आपने कई सारी जंग देखी होंगी, लेकिन यहाँ दोस्ती पर सवाल उठता है कि अंजलि और निधि दोनों दोस्त बताई जाती हैं, रात को पार्टी के लिए जाती हैं और उसके बाद निधि अंजलि को छोड़कर वहां से निकल जाती है। जब एक्सीडेंट होता है और वो कार के नीचे आती है तो वहां से बड़े सवाल वहीं से खड़ा होना शुरू हो जाता है कि भाई दो दिन तक अपनी ही दोस्त को कोई किस तरह से उस कार के नीचे घसीटते हुए छोड़कर जा सकता है, अपनी ही दोस्त को वहां से वो छोड़कर चली गई। कैसी थी ये दोस्ती, आखिर क्या दोस्ती थी ये, किस तरह से वो वहां से छोड़कर चली गई?
देखिए समय के साथ जैसे हम मॉडर्न हो रहे हैं ना, तो हमारी ये सब परिभाषाएं हैं जो दोस्ती को लेके, ये सारी चीज़ें बदलती जा रही हैं। अब एक दोस्ती दो तरीके का होता है जो हमारे बचपन में होती थी, जहाँ पे किसी भी लालच या किसी भी चीज़ का कोई वो नहीं था, हम अपने दोस्त के लिए जान देने के लिए भी तैयार थे और किसी और की जान लेने के लिए भी तैयार थे, हम अपने दोस्त के लिए। लेकिन इस समय जो हमारा दोस्ती जो बन रहा है, जो समाज में जो मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, मॉडर्नाइजेशन के साथ कुछ डिसएडवांटेजेस भी आ रहे हैं। जो दोस्ती है उसकी परिभाषा जो है पूरी तरीके से चेंज हो गई है। मॉडर्नाइजेशन के साथ एक तरह से आप बोल रहे हैं मनी इन्वॉल्व हो गया है सारे रिश्तों में। जहाँ तक मनी का हम हमें दिख रहा है कि हमारा एडवांटेज है, अभी तक एडवांटेज मिल रहा है, तब तक हम दोस्ती को बनाए रखते हैं। जब देखते हैं कि इसमें आ, क्या नाम है कि हम डिसएडवांटेज मिल रहा है, तो हम दोस्ती को छोड़ देते हैं। तो आ, हम बोलते हैं कि हमारी जो संस्कृति है वो दोस्ती और संबंधों पर टिकी है, भारत की संस्कृति।
जहाँ पे हम रिश्तों को बहुत ही ज़्यादा अहमियत देते हैं, लेकिन अभी मुझे लग रहा है सिर्फ दोस्ती के ही रिश्तों में नहीं, हर रिश्तों में ये जो है ये दरारें और ये जो डिसएडवांटेज एडवांटेज मनी जो है इन्वॉल्व हो गया है और ये जो माइंड है इसको बहुत चेंज करने की ज़रूरत है।
कोई भी इंसान अपने माँ बाप से ज़्यादा जब विश्वास करता है तो कई बार दोस्ती को महत्व दिया जाता है, भाई मेरा दोस्त ऐसा, मेरा दोस्त ऐसा, या फिर आजकल के स्टेटस और मीम्स आपने युवाओं के देखे होंगे, क्या कहेंगे उस पर? एक तरफ वो मीम्स और आज ये दोस्ती अंजलि और निधि की।
देखिए, सबसे पहले तो भरोसा अब किसी पे करना बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि जब इंसान कानून पे ही भरोसा पूरी तरीके से नहीं कर सकता तो वो क्या अपने रिश्तेदारों और सगे संबंधियों पे करेगा। और रही बात दोस्ती की, तो दोस्ती आज है कल नहीं है। एक प्रकार से लंबे समय तक बहुत ही कम ऐसे लोग होते हैं जिनकी दोस्ती लंबे समय तक चल सकती है। लेकिन दोस्ती पे भरोसा करना, वो भी इतनी ज़्यादा तरीके से भरोसा करना। और रही बात निधि और अंजलि की, तो उस दिन सीसीटीवी फुटेज जो सामने आया था उसमें आपने देखा ही होगा कि उस, उन दोनों में आपस में झगड़ा होता है उस रात, उन लोगों का जो है होटल के बाहर झगड़ा होता है। तो इस हिसाब से उस दिन उससे पहले ही कितनी बार झगड़ा उनका हुआ होगा। तो ये आम सी बात है कि उन लोगों का आपसी झगड़ा मतभेद जो भी रहा होगा किसी भी मामले को लेकर, चाहे वो पैसे को लेकर हो या किसी और भी चीज़ को लेकर हो सकता है। तो इसके ऊपर अब दोस्ती में दरार पड़ जाए या कुछ भी हो जाए, उसमें क्या कहा जा सकता है।
क्या कहेंगे हैप्पी, ये रिश्ते नाते कहाँ गए? आखिर वो दोस्ती का रिश्ता जिसे सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाता है, कहाँ गया वो दोस्ती का रिश्ता? अब आप मुझे खुलकर बताइए, ये सच्चाई क्या है इस दोस्ती की? इस एक्सीडेंट के बाद क्या कोई विश्वास कर पाएगा? क्या कोई नया दोस्त बना पाएगा? क्या कोई रात को पार्टी में जा पाएगा अंजलि और निधि की इस दोस्ती को देखकर?
देखिए, समाज में अब जो चल रहा है इसको तो छोड़ करके मैं मैं बात करना चाहूँगा, क्योंकि आज और कल को कंपेयर करना मैं चाहूँगा। मैं अपने अतीत को दोहराना और देखना चाहूँगा, जहाँ महाभारत की जिक्र की जाती है और कर्ण की दोस्ती याद की जाती है, जहाँ कृष्ण को भी सारथी अर्जुन बनाकर साथ आता है और उस मतलब दुनिया चलाने वाले पालनहार के खिलाफ भी वो बंदा चला जाता है अपने दोस्त के खातिर, अपने माँ का परिचय हो जाता है कि ये मेरी माँ है, उसके बावजूद भी अपने दोस्त का साथ देता है और दान कर देता है, जिसे अपनी जान का भी परवाह नहीं है, पर दोस्ती का नाज रखना जानता है, जहाँ दोस्ती को लाज रखना जानता है, जहाँ दोस्त को छोड़ करके वो नहीं जाता है, अपने भाइयों के संग भी नहीं जाता है। आपने बात करी परिवार के बाद किसी पर सबसे ज़्यादा यकीन किया जाता है और भरोसा किया जाता है तो दोस्ती है। तो कर्ण महाभारत काल में जहां बोला गया था अधर्मियों के बीच में होकर उसने दोस्ती का झंडा गाड़ दिया था, दानवीर होने के साथ साथ उसने दोस्ती का भी धर्म निभाया था। तो ऐसे में अधर्मियों के बीच होकर जब उसने धर्म निभाया था तो आज हम कितने ज़्यादा गिर चुके हैं या हम खुद अधर्मी हो चुके हैं ये भी बोल सकते हैं, या हमारे समाज में परिवार के बाद, परिवार तो छोड़ दो, दोस्ती भी छोड़ दो, अपने साथ भी इंसान अब कैसे गद्दारी कर रहा है इसका भी उल्लेख करना आसान नहीं होगा। और मैं अगर उसका पूरे तरह से यहाँ पर आकलन और उसको मतलब आपके साथ साझा करने की कोशिश करूँ ना तो कितने दिन निकल जाएंगे। लेकिन सच्चाई यही है कि हम अपने आप से भी गद्दारी कर रहे हैं, अपने वादों से गद्दारी कर रहे हैं, उन वचनों से गद्दारी कर रहे हैं, अपने मोरल वैल्यूज़ को हम लूज कर रहे हैं। कहीं ना कहीं यही सबसे बड़ा वजह है कि आज हम दोस्ती भी सही से नहीं निभा पा रहे हैं, कोई संबंध भी सही से नहीं निभा पा रहे हैं और ऐसे में इंसानियत कहीं ना कहीं शर्मसार हो ही रही है और साथ में हम अपनी ज़िंदगी को भी कबाड़ बना रहे हैं।
बिल्कुल, सैल्यूट you happy. मतलब जिस तरह से इन्होंने पौराणिक काल को, जिस तरह से उस दोस्ती को, भगवान की दोस्ती को जिस तरह से रिलेट किया है आज, वाकई काबिल तारीफ है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये दोस्ती को लेकर है। निधि जो कि पहले भी गिरफ्तार हुई थी आगरा में ड्रग्स की सप्लाई को लेकर, लेकिन दो दिन तक निधि सामने नहीं आती है और जब नए सीसीटीवी फुटेज सामने आते हैं जिसमें ये दो लड़कियां दिखाई देती हैं, उसके बाद सच्चाई सामने आती है और उसके बाद शर्मसार होना शुरू होती है दोस्ती। क्या कहेंगे इस पर अब आप?
देखिए दोस्ती की बात आप कर रहे हैं तो फ़िलहाल जो है निधि और अंजलि की दोस्ती में उतनी गहराई भी नहीं थी, जल्द ही वो मिले भी थे, दोस्त भी बने थे, लेकिन अब उस दोस्ती के पीछे इन दोनों का स्वार्थ क्या था? जैसे कि इन्होंने कहा कि दुर्योधन और कर्ण की बात की, तो देखिए वहाँ भी स्वार्थ निहित था। कर्ण का स्वार्थ कुछ नहीं था, क्या था कि दुर्योधन ने उनको रोटी दी थी, वो अपने उस रोटी के कर्ज को उतार रहे थे, और दुर्योधन का स्वार्थ क्या था कि कर्ण जैसा महायोद्धा उनके साथ है। लेकिन वहीं आप रामायण की बात करें तो भगवान राम और सुग्रीव की दोस्ती, जो कि भगवान राम जो है अपने धर्म से भी परे होकर जो है महाराज बलि का जो है वध कर देते हैं अपने मित्र सुग्रीव के लिए। लेकिन आजकल की मित्रता कैसी हो गई है? मित्रता आज भी ठीक वैसे ही हो गई है कि हम धन रुपए पैसे के लालच को देखकर, उसका लेवल क्या है, वो ड्रिंक करता है कि नहीं, इस तरीके की चीज़ों को देखकर हम दोस्ती करते हैं। हम दोस्ती का अर्थ ही भूल चुके हैं कि दोस्ती होती क्या है। एक दूसरे के लिए त्याग करना, एक दूसरे के लिए सोचना, ये होती है दोस्ती। आप सोचिए कि अगर वो कुछ समय पहले भी मिले थे, अगर दोस्ती इतनी गहराई की थी तभी एक साथ होटल का रूम भी लिया, चीज़ें हुई, जो भी चीज़ें थे उनकी पर्सनल थी, लेकिन उसके पीछे उनका स्वार्थ क्या था? उस दोस्ती के पीछे क्या ड्रग्स के मामले में वो भी थी? ये देखिए जांच का विषय है। देखिए जैसे जैसे जांच आगे बढ़ेगी कुछ ना कुछ नया मामला निकलकर जरूर सामने आएगा, क्योंकि किसी ने ये भी नहीं सोचा था कि वो पहले से बेल पर है और उसके पास 10 केजी ड्रग्स भी पकड़े जा चुके हैं, ड्रग्स का कारोबार भी करती है, इतने सारे पैसे हैं उसके पास, इतनी सारी मकान है खुद के पैसे से। आप सोचिए आपकी भी क्या उम्र होगी, लेकिन आप इस उम्र में उतना कर पाए हैं? नहीं कर पाए हैं। तो ये सारी जांच का विषय है, जब तक गहनता से जांच नहीं होगी, सच्चाई सामने नहीं आएगी, उससे पहले हम लोग, और सोशल मीडिया का जमाना, देखिए सोशल मीडिया पे लोग जो है तुरंत न्याय दिला देते हैं, कहते हैं ऐसा हुआ होगा, अरे फांसी पे लटका दो, ये कर दो, वो कर दो।
कैसे क्या कर दो?
फांसी की मांग कर रही हैं अंजलि की मां और उसके मामा हैं, वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि उ- उन्होंने उसका गैंगरेप भी किया है, उसके साथ कुछ गलत हुआ है, उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था जब उसकी डेड बॉडी उन्होंने देखी। ये बड़ा ही सवाल खड़े हो रहे हैं और वो फांसी की मांग साफ तौर पर कह रहे हैं। जब भी मीडिया उनसे पूछताछ के लिए जाती है, जब भी उनसे सवाल करती है तो इस तरह के जवाब होते हैं।
देखिए, वो परिवार वाले हैं, किसी के भी परिवार वाले होंगे तो न्याय की मांग करेंगे ही। कोई भी माँ होगी, बेटा या बेटी कितना भी नालायक हो, अगर उसके साथ कोई घटना होती है तो वो न्याय की मांग करेगा। वो चाहेगा कि मेरे बच्चे के साथ ऐसा हुआ है तो उसका दोषी आरोपी जो भी है उसको सजा मिले। लेकिन ये जांच का विषय है कि क्या अंजलि के साथ भी कुछ ऐसा था। देखिए, निर्वस्त्र मिली थी डेड बॉडी, ये बिल्कुल सही बात है। हो सकता है कि उसके साथ कुछ घटनाएं हुई हों, लेकिन वो जिनके साथ वो कार में घसीटी गई है, क्या वो भी उनसे मिले हुए थे? क्या निधि का उनसे कोई संपर्क था? क्योंकि निधि ने कोई आवाज़ नहीं उठाई। कि सबको तो 100 नंबर और 112 नंबर याद है। अगर कोई कोई घटना हो रही है किसी के साथ, हमारा दुश्मन साथी भी अगर कहीं मौत से लड़ रहा है तो हमारा एक बार दिल से आवाज़ यही आती है, हमारी आत्मा ये गवाही नहीं देगी कि हम उसको इस तरीके से छोड़ दें। लेकिन इसके पीछे उसका क्या स्वार्थ था? कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है ना।
बड़े सवाल ये उठते हैं।
तो ये जांच का विषय है और इसकी जांच होनी चाहिए गहनता से।
बिल्कुल, यहाँ जांच की मांग जो है सबसे ज़्यादा हो रही है। और आपको बता दें कि नारकोटिक्स की भी यहाँ पर बात सामने आ रही थी कि भाई नारकोटेक उनका जो किया जाए जांच, लेकिन यहाँ बड़े सवाल अब ये भी उठ रहे हैं कि भाई प्रशासन, प्रशासन जब शुरू में ये बात कर रहा था कि भाई एक्सीडेंट हुआ है, उसके बाद इसकी जांच में जो है घर वालों ने ये भी कहा कि भाई बहुत धीमी जांच चल रही है, फिर उसके बाद जब सीसीटीवी फुटेज सामने आने लगे और भी ज़्यादा, तो फिर ये जाँच अब तेजी से आगे बढ़ रही है और रोज ऐसे खुलासे हो रहे हैं जो कि अपने आप में सबको डरा कर रख देते हैं। ये बात उन्होंने साफ तौर पर आरोपियों ने कबूल कर ली है कि भाई वहां पर उन्हें दो घंटे तक घुमाया गया क्योंकि हरियाणा बॉर्डर वहां पर लगा हुआ था, चेकिंग होती, पुलिस को ये बात साफ तौर पर पता लग जाती, डरे हुए थे, ये बात उन्होंने कबूल कर ली। इसके साथ ही दूसरी बात ये कबूल की है कि जब, जब अंजलि उनकी गाड़ी के नीचे फंसी हुई थी तो बात ये कही जा रही थी कि उनकी गाड़ी में बहुत तेज म्यूजिक चल रहा था, तो ये म्यूजिक की बात भी उन्होंने सिरे से खारिज कर दी। उन्होंने कहा है कि भाई कोई म्यूजिक नहीं चला हुआ था, हमें पता था अंजलि फंसी हुई है। फिर लोग सोचते हैं कि भाई पता हुआ था, उसके बाद भी तेरह किलोमीटर तक।
नहीं, उन लोगों के द्वारा ये भी कहा गया कि मुझे पता था, लेकिन उनको डर था कि मेरे ऊपर हत्या का आरोप लग जाएगा, इस कारण से जो है वो बार बार यू टर्न ले रहे थे, यू टर्न ले रहे थे कि वो गाड़ी से छूट जाए, लेकिन जबकि ऐसा हुआ नहीं। आपने देखा होगा कि आज जो है पुलिस से पूछताछ में उन्होंने ये कबूलनामा दिया है। लेकिन ये घटना जो भी हुई है इसमें निधि को खरोच नहीं आई। किस तरीके से ये घटना हो सकती है? उसके बाद वो आरोपी अपने हिसाब से जो भी सोच रहे हो, ये तो जांच में पता लगेगा कि, कि ये, ये मनगढ़ंत कहानियां बता रहे हैं या फिर सच में कुछ ऐसा है। तो ये जांच होती है, अब देखते हैं क्या निकल कर सामने आता है।
बिल्कुल, ये जांच का विषय तो बना हुआ है। साथ ही साथ अब मैं ये पूछना चाहूँगा, चार से सात आरोपी हो चुके हैं, परिवार वाले साफ तौर पर कह रहे हैं कि फांसी उन्हें की सजा उन्हें होनी चाहिए, कि वो धाराएं भी लगें जिससे कि उन्हें फांसी हो, जल्द से जल्द न्याय मिले। क्या कहेंगे आप, क्या फांसी की सजा होनी चाहिए उन्हें?
देखिए फांसी की सज़ा किसी भी चीज़ का मैं ये बोलूँगी कि डायरेक्ट रिजल्ट या कोई भी चीज़ का निदान नहीं होता है, फांसी की सज़ा दे देना। जांच होनी चाहिए, जांच बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटी छोटी चीज़ों की जांच होनी चाहिए कि क्या हुआ, कैसे हुआ और किस किस किन किन लोगों की गलती। सबसे पहली बात तो ये कि वो उस दिन फर्स्ट जनवरी का के रात इकतीस जनवरी की रात की दिन थी। उस दिन Delhi पुलिस ने कहा था कि हर जगह से बैरिकेड लगे हुए हैं और इतनी देर तक चली। तो पुलिस की कहाँ पे कमी थी कि हमारे यहाँ आए दिन ऐसी घटनाएँ होती जा रही हैं, दिन प्रतिदिन होती जा रही हैं, रोज़ हम कुछ ना कुछ लेके डिबेट ही करते रहते हैं, कभी किसी का कभी किसी का। तो लोगों के मन से क्या पुलिस का, प्रशासन का जो डर है वो ख़त्म हो गया। और दूसरी बात, अभी इन्होंने बात कही, ये बात मुझे नहीं पता थी कि उन लोगों को पता था कि वो फैली हुई है, तो हमारे युवाओं के दिमाग में क्या इंसानियत ख़त्म हो गई है क्या? लोगों के मन से इंसानियत चली गई क्या? उन्हें पता है कोई इंसान नीचे गिरा हुआ है, वो अपने को बचाने के लिए उस इंसान को इतनी दरिंदगी से वो घसीटते हुए लेके चले जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ही सवाल उठाती हैं, हर चीज़ को लेके सवाल उठा रही हैं। तो जांच तो बहुत बड़ा मुद्दा, और जांच होने के बाद जो हमारा संविधान, हमारे जो प्रशासन के हिसाब से जो किसी को भी जो सज़ा मिलनी चाहिए वो ज़रूर मिलना चाहिए।
बिल्कुल सजा तो मिलनी चाहिए, लेकिन जांच पहले बेहद ज़रूरी है। ये युवाओं ने साफ कर दिया है और आज InKhabar के न्यूज़ रूम से ये जांच का विषय जो है, अब सबसे बड़े सवाल क्या थे वो हमने आप सभी के सामने रखे और अब अभी भी कई सारे ऐसे खुलासे हैं जिनका होना बाकी है, जो आप सभी को डराने वाले होंगे और चौंकाने वाले भी होंगे। अब ये देखना होगा kanjhawala kand में क्या कुछ बड़े खुलासे अभी होंगे और सबसे पहले देश दुनिया की तमाम खबरों पर हमारी नजर बनी हुई है। आप बने रहिए InKhabar के साथ। नमस्कार।